हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT zone में। BPSC के लिए हमारा 45 डेज का प्लान ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। तीन चार दिन क्योंकि एक्स्ट्रा जाता है तो मैंने उसको एज ए ग्रेस पीरियड रखा हुआ है कि कोई अगर तीन चार दिन के बीच में भी स्टार्ट करता है उसको भी कोई दिक्कत नहीं, पाँच दिन तक चल सकता है आराम से। उसके बाद स्टार्ट करने से उतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगी जितना जल्दी करेंगे, ठीक है। तो इसमें बहुत कुछ है, आप इसका वीडियो देख लीजिए क्या क्या है। तो इसमें एक टॉपिक है 1857 का रिवॉल्ट, हमारा पहले दिन का टॉपिक है, ऑलरेडी पूरा कवर हो चुका है। 1857 के रिलेटेड जो रिवॉल्ट है ना, वो बिहार से रिलेटेड जो है उसका इन्फॉर्मेशन एक वीडियो ऑलरेडी आ चुका है, पंद्रह दस पंद्रह मिनट का वीडियो है। लेकिन बिहार में और भी कई सारे रिवॉल्ट हुए थे ना, तो आप साथ के साथ इसको भी कर ही लेना, कौन कौन से रिवॉल्ट जिस पे क्वेश्चन आते हैं। 1857 के रिवॉल्ट पे तो क्वेश्चन आते ही हैं, लेकिन और सारे रिवॉल्ट हैं, मैं आपको बताता हूँ। नोनिया रिवॉल्ट है, तामर रिवॉल्ट है, बहावी, Lota, उसके बाद है पहाड़िया, ताना भगत, कोल, संथाल, उसके बाद रोहिणी, रोहिणी विद्रोह से ही शुरू हुआ था 1857 वाला, मुंडा विद्रोह, उसके बाद चेरो है, हो है, कोल है, ऐसे ही एक दो और है। तो इस सबको इस वीडियो में करते हैं। अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हो इसको तो ज्वाइन कर सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया है, मैं एक बार और लिख दे रहा हूँ, nine five eight two zero six two four eight five पे आप मैसेज करना। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। पहला विद्रोह है नोनिया विद्रोह। ये सत्रह सौ सत्रह सत्तर से अठारह सौ के बीच हुआ। थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता देता हूँ। नोनिया यहाँ पे कम्युनिटी की बात करें, नोनिया जाति की बात कर रहे हैं। तो हुआ क्या, आपको पता है कि तिरहुत हाजीपुर सारण वाला जो क्षेत्र है वहाँ पे सोरा का उत्पादन होता है, और सोरा का उत्पादन करके ये ब्रिटिशर्स को बेचते थे। क्यों? क्योंकि इससे बम वगैरह बनाया जाता है। तो ब्रिटिशर्स को बेचते थे, तो ब्रिटिशर्स डायरेक्टली इसे नहीं खरीदते थे। इसके बीच में एक होता था बिचौलिया हम बोल सकते थे। तो ब्रिटिशर्स इस बिचौलियों को पैसे देता था और बाद में ये उसमें से बस कुछ पैसा किसान को देता था। मान लो एक टन है, ब्रिटिश इसको दो से चार रुपया दे रहा है पर टन, ये बिचौलिया इस आम आदमी किसान को बस देता था बारह से चौदह आना, मतलब एक रुपया से भी कम देता था। तो आम आदमी को गुस्सा आ गया, क्योंकि आम आदमी इधर आम आदमी अगर ब्रिटिशर्स को नहीं बेच रहा है, नॉर्मल व्यापारी को बेच रहा है, तो नॉर्मल व्यापारी उससे तीन चार रुपये खरीदने को तैयार था, तीन चार रुपये पर मन, मन मतलब चालीस किलो होता है। तो अब ये लोग आम व्यापारी को बेचने लगे, ब्रिटिशर्स के पास जा ही नहीं रहा था, तो ब्रिटिशर्स को गुस्सा आया, तो ब्रिटिशर्स ने बहुत सारा ज़्यादा इनको हमला किया। उसके बाद इन्होंने भी ऑब्वियसली इन्होंने भी रिटालिएट किया, उसी विद्रोह को हम बोलते हैं नोनिया विद्रोह। किस क्षेत्र में हुआ ये हम सबको पता चल गया।
उसके बाद क्या हुआ, तामर विद्रोह की बात करते हैं। तामर विद्रोह ये हुआ छोटा नागपुर में। इनिशियल क्या हुआ, इनिशियली बहुत ज़्यादा पावरफुल था उस एरिया का जमींदार और राजा, बहुत ज़्यादा पावर, पावरफुल था और लोगों पे बहुत ज़्यादा दुख ढाता था। कौन लोग पे? छोटा नागपुर के लोगों पे, उरांव जनजाति को, उरांव जनजाति को बहुत ज़्यादा, अ, शोषण करता था। ज़मीन हड़प लेना और भी बहुत काम कि किसान का ज़मीन हड़प लेना और भी बहुत काम। तो ज़मींदार को सामना करना कि सामना करना पड़ा किसका? उरांव जनजाति का। उरांव जनजाति इसके खिलाफ विद्रोह कर दिया। जमींदार और राजा को कुछ सूझा नहीं, सीधे चल गया कंपनी के पास, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी से संरक्षण मांगने। फिर ईस्ट इंडिया कंपनी ने इस मूवमेंट को दबा दिया, कुछ समय शांति रहा, फिर से विद्रोह होने लगा। ठीक है, सत्रह सौ चौरानवे में दबा दिया गया था, फिर से विद्रोह शुरू हो गया। नेतृत्वकर्ता कौन थे? विष्णु मुंडा और मौजी मुंडा, विष्णु मुंडा और मौजी मुंडा। नेक्स्ट हम देखते हैं बहाबी आंदोलन। बहाबी आंदोलन के जो प्रवर्तक थे वो कौन थे? मोहम्मद अब्दुल वहाब, अरब के थे। लेकिन भारत में कौन फैलाते थे? सैयद अहमद बरेलवी, रायबरेली यूपी से। प्रमुख नेता ये कुछ और लेते, विलाकत अली खान, इन इनायत अली, शाह मोहम्मद हुसैन, फरहत हुसैन। ठीक है ना। नॉर्थ वेस्ट के एक सितना जगह पे अपना सेंटर बना लिया था और विलायत अली को पटना लाया गया था पकड़ के, याद रखना, अंग्रेज के द्वारा पटना लाया गया था। और एक चीज़ यहाँ ये रखना, ये क्या चाहते थे? ये चाहते थे कि अभी हमारा ये बहावी आंदोलन में क्या इनका मांगना था कि इंडिया वाले जो ज़मीन है इस पे अभी ब्रिटिशर्स का दाग लग गया है, इसलिए उसको दार उल हर्ब बोलते थे और बोलते थे ब्रिटिशर्स को हटा के हम बनाएंगे दार उल इस्लाम बनाएंगे। क्लियर। उसके बाद Lota विद्रोह होता है। हुआ कहाँ पे? ये 1856 की बात है, 1857 के रिवॉल्ट के आसपास ही Lota विद्रोह। ये कहानी है मुजफ्फरपुर जेल की। जेल में पहले पीतल का Lota मिलता था, उसके जगह पे मिट्टी का Lota दिया ना जाने लगा अंग्रेज के कानून के हिसाब से, तो इसीलिए लोगों ने विद्रोह करना शुरू किया। इसको हम Lota विद्रोह कहते हैं, मुजफ्फरपुर जेल में हुआ। नेक्स्ट है जो विद्रोह है उसका नाम है चेरो विद्रोह। चेरो विद्रोह, चेरो C H E R O, Chero movement. देखो ये मैं ऑलरेडी ये सब करा चुका हूँ, ठीक है ना। कुछ कुछ चीज़ें इसमें कोई कोई विद्रोह नहीं हुआ है और मैं इसको इंग्लिश, देखो ये सब नाम है इसका, इंग्लिश या हिंदी लिखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो चेरो विद्रोह यहाँ ध्यान रखो। अब हुआ क्या था, यहाँ पे जो चेरो जनजाति थी, जो किसान थे, किसान बोल सकते हो, इन लोगों ने विद्रोह कर दिया।
और हुआ क्या, क्योंकि अंग्रेज ने क्या किया, चेरो सम, चेरो का जो राजा था उसका नाम था जयनाथ सिंह, उसको हटा दिया गया, उसके जगह पे गोपाल को राजा बना दिया। तो गोपाल तो अंग, अंग्रेज का पहले वफादार रहा होगा ना, तभी तो राजा बना दिया। बाद में गोपाल इन चेरा किसान के साथ मिल गया, कुछ चेरा किसान का साथ देने लगा, अंग्रेज को गुस्सा आया, गोपाल को जेल में डाल दिया। किस जेल में? पटना जेल में डाल दिया। उसके बाद किसको राजा बनाया गया? चुरामन को राजा राजा बनाया गया। तो ऑब्वियसली चुरामन किसके हित में काम करेगा? अंग्रेज के हित में काम करेगा। अंग्रेज के हित में काम करेगा तो किसान के अगेंस्ट ही तो काम करेगा, किसान या जो जनजाति थी उनके अगेंस्ट में ही पर काम करेगा ना। तो बहुत ज़्यादा लोगों को गुस्सा है, इसीलिए सरदार भूषण सिंह के अध्यक्षता में लोगों ने विद्रोह करना शुरू कर दिया। सरदार भूषण सिंह के अध्यक्षता में लोगों ने विद्रोह करना शुरू किया। और उसके बाद कर्नल जोन्स ने कर्नल जोन्स ने इसको दबाने की कोशिश की, हर संभव कोशिश की, बहुत समय लगा, बहुत समय लगा। उसके बाद भूषण सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया और 1802 में इनको फांसी लगा दी गई। मतलब चेरो और सरदार भूषण सिंह बहुत बहुत डराया, दोहराया किसको? कर्नल जोन्स को। ठीक है, ये क्लियर है। तो हमने ये तीन चार चीज कर लिया। नेक्स्ट हम करते हैं पहाड़िया विद्रोह। ये कहाँ पे हुआ? संथाल परगना में हुआ। संथाल परगना में नेतृत्व कोरिया कौन, नेतृत्वकर्ता कौन कौन थे? करिया पुलहर, कौन कौन लोग आगे थे? चेंगरू सवरिया, ये सब, ठीक है ना। बाद में क्या इसका रिजल्ट निकला? क्या जो पहाड़ी के जो सरदार थे और अंग्रेज के बीच बातचीत हो गया, समझौता हो गया। और अंग्रेज के प्रशासक कौन थे? अगस्टस क्लीवलैंड, अगस्टस क्लीवलैंड थे। बाद में ताना भगत मूवमेंट की बात करते हैं। ताना भगत मूवमेंट की बात करते हैं, 1914 से स्वतंत्रता तक था। हुआ क्या, इस एरिया की बात करते हैं। ये जो ताना भगत जो हम बोलते हैं ना, ताना भगत, ये कोई इंसान की बात नहीं करते हैं। ये उरांव जो जनजाति है ना, उसका एक शाखा था ताना भगत। इनका ऐसा बोला जाता है कि एक आदमी था जो पहले बहुत इसमें विश्वास करता, धर्म वगैरह सब में विश्वास करता था, उनका धर्म भी था कुरूख धर्म था, विश्वास करता था। ऐसा बोला जाता है कि जो एक उरांव के जो देवता थे उसने एक आदमी को दर्शन दिया, धर्मेश को। धर्मेश को भी फिर जत, जतरा भगत बोलना जाने लगा। दर्शन दे के बोला कि भाई तुम मूवमेंट करो। तो लोग इतना विश्वास करने लगे इस आदमी के, इन, इसने बोला, इन्होंने बोला कि भाई अंधविश्वास से दूर दूर रहो, मतलब सब कुछ ऐसे चीज़, क्योंकि ये जनजाति ऐसी थी ना, इसको एज ए खच्चर की तरह यूज किया जाता है, जो गधा खच्चर नहीं होता जिस पे सामान ढोवाया जा रहा है, सिर्फ गधा मजदूरी करवाया जाता वैसा करवाया करवाया जाता था। तो ये पहले से ये लोग दुखी थे, अंग्रेज के खिलाफ थे, तो इन्होंने इस मूवमेंट को बहुत ज़्यादा पनपाया। किन्होंने? जात्रा भगत ने, जिसको जर्मन कैसर बाबा भी बोलते हैं। और मेन ये चाहते थे धार्मिक और आर्थिक सुधार की बात करते थे, और गांधीवादी आंदोल आंदोलन में भी मतलब ये शामिल हुए थे। और याद रखना, इनका मूवमेंट ये कोई लड़ाई झगड़ा नहीं बात करते थे, ये अपना अधिकार बस चाहते थे, ठीक है ना, लड़ाई झगड़ा से नहीं चाहते थे। लेकिन बाद में अंग्रेज ने इसको इनको अरेस्ट कर लिया, तो बाद में और ज़्यादा मूवमेंट तेज हो गया था, ठीक है। नेक्स्ट है कोल विद्रोह। कोल विद्रोह किस एरिया में हुआ था, ये ध्यान रखना, छोटा नागपुर एरिया में हुआ था, छोटा नागपुर वाले एरिया में है। और इसका कारण बहुत सारा है। कारण एक तो मेन कारण है कि यहाँ के जो ज़मींदार थे या अंग्रेज ने इस एरिया को कंट्रोल करने के लिए बाहर के लोगों को एंट्री दे दिया। अब क्वेश्चन था बाहर के लोग एंट्री कैसे कर पा रहे थे, क्योंकि यहाँ के लोग जो यहाँ के किसान जो अपना कर नहीं भर पाते थे तो अपना ज़मीन बेचेंगे ना, तो ज़मीन किसको बेचते थे, बाहरी लोग के। तो बाहरी लोग यहाँ पे आ गए, उन लोगों को हम दीकू बोलते थे, दीकू, तो दीकुओं का शोषण था। उसके बाद और भी कारण थे कि चावल की शराब जो बनाई जाती थी उस पर उत्पादन शुल्क लगा दिया गया, सिंगराई मानकी का अधिकार छीन लिया गया, और भी कारण है। तो इस मूवमेंट के नेतृत्वकर्ता कौन थे, बुद्धू भगत थे, गंग नारायण थे, सिंह राय थे, सूर्य मुंडा थे। और परिणाम इसका क्या हुआ, देखो प्रशासनिक सुव्यवस्था लाई गई रेगुलेशन थर्टीन के तहत, और विलियम विनियमन रेगुलेशन का आरोपण लगाया गया। और उस समय के ब्रिटिश प्रशासक कौन थे, कैप्टन थॉमस विल्किसन, जिसको किशुन साहब लोग बोलते थे अपने भाषा में। अब यहाँ पे संथाल विद्रोह की बात करते हैं, क्षेत्र को बोलते हैं दामिन ए कोह, दामिन ए कोह, लेकिन एरिया बहुत सारा है, वीरभूम वाला एरिया, धामभूम वाला एरिया, सिंहभूम वाला एरिया, मानभूम वाला एरिया और बांकुड़ा वाला एरिया। दीकू जो जिसको हम बाहरी लोग बोलते थे ना, वो बहुत शोषण करते थे। तो बाद में हुआ क्या, उस एरिया में एक जगह का नाम है भोवनाडीह, उसमें एक चुन्नू मांझी रहते थे, उनके चार पुत्र थे, सीधो कान्हो, सिद्धो कान्हो, चांद और वैरव। तो लड़ाई होती है ब्रिटिशर्स के खिलाफ, लड़ाई लड़ते हैं। प्रमुख अंग्रेज प्रशासक थे कैप्टन अलेक्जेंडर।
तो इसके बाद क्या हुआ, ये दोनों तो गोली से मर गए, इन दोनों को फांसी से लटकाया गया बरहेट में। परिणाम क्या हुआ कि दामिने कोह का नया नाम परिवर्तित हुआ, नाम पर गया संथाल परगना, और एक नियम लग गया, मतलब इन लोगों को थोड़ा पावर दे दिया क्योंकि अंग्रेज भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। तो एक समय से एक एक चीज़ से बोल सकते हैं इनकी जीत हुई ऑलमोस्ट। तो संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम 1860 लगा और उसके बाद एस्ले एडन प्रथम जिलाधिकारी बने थे उस एरिया के, ठीक है। पहले लोगों ने तो देखो ब्रिटिशर से लड़ने से पहले लोग उस एरिया के ज़मींदारों से एक नारा वो लोग देते थे कि दिकू भागो दिकू भागो, मतलब जो बाहरी लोग हैं उसको भगाते थे। अंबर के ज़मींदार में आग लगा दी, अंबर के ज़मींदार के घर में आग लगा दी, तो बहुत लोग करते थे। ऑब्वियसली इसके बाद ये लोग कंपनी के पास गए होंगे, अंग्रेज़ के पास गए होंगे भीख मांगने। अब देखो कुछ और विद्रोह यहाँ पे था, मैंने लिखा था जो बुक में नहीं दिया था। एक है हो विद्रोह, ये छोटा नागपुर में हुआ था, सिंहभूम के राजा जगन्नाथ सिंह ने स्टार्ट किया था। और ये देखो पहला लड़ाई जो हुआ था ना, हो कम्युनिटी एंड अंग्रेज की तरफ से आए थे रूसेज। पहला लड़ाई में हो जीता था, दूसरे लड़ाई में रूसेज जीता, उसके बाद कंट्रोल कर लिया था। भूमिज की बात करें तो एक एरिया था, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि भूमिज वाला, वहाँ उसको हम गंग नारायण हंगामा भी बोलते हैं क्योंकि इसका मेन लीडर था, उनका नाम था गंग नारायण। ये एरिया कौन था? एरिया है वराभूम वाला एरिया, वराभूमि वाला एरिया। यहाँ पे राज कर रहे थे बेलाक सिंह जी के पोते गंग नारायण, पूरा नाम याद नहीं रखना है, मैंने भी नहीं लिखा। उनके पोते, उन पहले वो राज कर रहे थे, बाद में उनका पोता राज किया। और उसी एरिया के दीवान थे माधव सिंह। अब माधव सिंह क्या सोचा कि भाई बराभूम एरिया को हड़प लेते हैं, तो ऑब्वियसली गंग नारायण चुप नहीं रखेंगे। तो गंग नारायण ने इसका विद्रोह किया कि भाई तुमको हड़पने नहीं देंगे। माधव सिंह चला गया अंग्रेज के पास, और अंग्रेज में दो लोग था, एक थे लेफ्टिनेंट वैटन और एक थे टीमर, एक और पूरा नाम नहीं याद रखना, लेफ्टिनेंट वैटन और टीमर। और इनको साथ मिल गया खरसावा का ठाकुर का, खरसावा के ठाकुर भी अंग्रेज के साथ आ गए और वो माधव सिंह तो है ही। अब जमींदार ये था गंग नारायण, गंग नारायण अकेले नहीं था, उस एरिया के जमींदार जो अंग्रेजों से त्रस्त थे, हाँ ऑब्वियसली कुछ जमींदार अंग्रेज से भी त्रस्त थे, वो सब आ गए गंग नारायण के साथ। तो लड़ाई हुई, ठीक है ना, एवल कोल और हो कम्युनिटी भी आगे कुछ लड़ाई हुई। इस लड़ाई में सर खरसावा के ठाकुर ने गंग नारायण का गला काट दिया और कैप्टन विलिंगसन को भेंट दे दिया। याद रखना कैप्टन विलिंगसन को भेंट दे दिया। लेकिन ये भी लड़ाई एक ऐसा था कि काफ़ी पॉलिटिकल चेंज लाया कि रेगुलेशन थर्टीन आ गया इस एरिया में। उसके बाद एक सरदारी रिवोल्ट था, सरदारी, देखो इसमें कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम लोग के पास बुक में नहीं दिया हुआ है, तो इसमें बस याद रखना कि एक शरत चंद्र है, उनके किताब में इस पुस्तक में इस बात का जिक्र है, the Munda Raj and their country. इसमें जिक्र है कि बहुत लोगों ने विद्रोह किया, उसको सरदार विद्रोह, सरदारी विद्रोह बोलते हैं, जिसमें बहुत सारे प्रॉब्लम थे कि ज़मींदार को बाहर निकालो, बेगारी जो प्रथा है कि बिना मतलब के काम करवा रहे हैं, मतलब बिना पैसे के काम करवाए, उस सिस्टम सबको हटाने की बात करें। उसके बाद खरवार है। खरवार क्या था, इसमें चाहते थे कि जो पुराना जो हमारा तौर तरीका है ना उसको लाया जाए, पुराना तौर तरीका जो प्राचीन सिस्टम है उसको मतलब शुद्धि करना चाहते थे, समाज में शुद्धि लाना चाहते थे। तो उसमें तीन टाइप के लोग थे, जो सफाहोर थे, सफाहोर जो चाहते थे हाँ भाई आना चाहिए, आना चाहिए शुद्धि। उसके बाद है बाबीजिया, बाबीजिया वो थे जो बोले नहीं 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 जैसा है चल रहा है वैसे। मेल बरार का मतलब होता है ये चाहते थे लेकिन उन मन नहीं था, अंदर से नहीं थे, मतलब इसी के साथ थे लेकिन बाहरी बाहरी मन से, उसको मेल बरागर बोलते थे। अब 1857 वाला हुआ, इसमें 1857 में सबसे पहले दिखाता है रोहिणी विद्रोह। रोहिणी एक गांव का नाम था, वो गांव कहाँ पे, देवघर में, देवघर जिला जो कि झारखंड में, वहाँ पे एक गांव है, वहाँ पे लोगों ने विद्रोह करना शुरू कर दिया, विद्रोह करना शुरू कर दिया। समय क्या था, 12 जून अठारह सौ सत्तावन के। सेना की जो 32वीं रेजिमेंट था ना, वहीं पे लोगों ने विद्रोह करना शुरू कर दिया। अब ये विद्रोह को पहले दबाया ब्रिटिशर्स ने, और इस विद्रोह के बाद भागलपुर में अभी जो रोहिणी में पहले हेडक्वार्टर हुआ करता था ना, इसको उसको चेंज करके कहाँ पे कर दिया, भागल, भागलपुर में, रोहिणी से भागलपुर में कर दिया। उसके बाद इसमें कुछ और फैक्ट्स थे, एक सेकंड मैं देख लेता हूँ, कुछ और फैक्ट्स बताना है इसमें, ठीक है। इसमें हुआ कि एक और चीज़, बत्तीसवें रेजिमेंट में एक तीन सैनिक थे ना, उस समय उन्होंने लेफ्टिनेंट नॉर्मन लेस्ली और सहायक सर्जन डॉक्टर ग्रांट की हत्या करनी, लेस्ली और ग्रांट की हत्या कर दी, याद रखना, लेस्ली और ग्रांट की हत्या कर दी, ठीक है ना। बाद में इन तीनों को मारने का जिम्मा किसने लिया, डोनाल्ड ने, डोनाल्ड ने, डोनाल्ड ने, और डोनाल्ड ने इन तीनों को फांसी लगवा दी, ठीक है। कुछ अधिकारी का नाम यहाँ पे लिख लेना। विलियम उस समय पटना के कमिश्नर थे, वो जब वो ये वाला मूवमेंट हुआ। तीन लोग का नाम ऑलरेडी बताया, दो लोग जो मरे लेस्ली और ग्रांट, और डोनाल्ड वो आया था लड़ने, और मेजर जनरल लॉयड ये दानापुर सैन्य मुख्यालय के प्रमुख थे। अब 18 पटना में विद्रोह किसने किया, पीर अली ने किया। पीर अली एक पुस्तक विक्रेता था, उसने बहादुर शाह का झंडा लिया अंग्रेज, अ, मुगल वाले, और दौड़ने लगा इधर उधर, मतलब कुछ लोगों के साथ निकल पड़ा। अब अंग्रेज के अधिकारी मिले, अंग्रेज का कौन अधिकारी मिला, लॉयल, L O A L, अंग्रेज का अधिकारी मिला। अंग्रेज के अधिकारी ने इसको रोकने की कोशिश की। ऑब्वियसली पीर अली रुकने वाला था, पीर अली ने गोली मार दी उसको, ठीक है ना। और उसके बाद जैसे ही गोली मारी, अंग्रेज के बहुत लोग आ गए, अरेस्ट कर लिया गया। पीर अली के साथ बहुत सारे लोगों को फांसी की सज़ा सुनाई गई। तो ये समय था तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन, सज़ा नहीं, जिस दिन ये मूवमेंट हुआ। अंग्रेज अधिकारी कौन थे? टेलर थे, ये कमिश्नर थे पटना का। मारा किसको, ये अलग है। देखो ये होते हैं मेन हेड उस एरिया के, लेकिन मारा तो लो ये बिल्कुल यही थोड़ी मर जाएंगे, क्योंकि ये थोड़ी खुद जाएंगे पहले। कुंवर सिंह की बात करते हैं, ये जगदीशपुर के जमींदार हुआ करते थे। देखा कि यार लड़ना तो पड़ेगा ही, ये चल गए आरा के तरफ। आरा के तरफ जा रहे थे तो दानापुर के लोग, दानापुर के सिपाही इनके साथ मिल गए। बहुत लड़ाइयाँ लड़ी शाहबाद में, आरा में, आजमगढ़ में, ठीक है ना। जब आजमगढ़ में लड़ाई लड़ी तो कुंवर सिंह और नाना साहब थे, नाना साहब थे साथ में, ठीक है ना। ये लड़ाई हारे ही नहीं है, याद रखना, ये लड़ाई हारे ही नहीं है। उसके बाद आजमगढ़ में लड़ाई लड़ी। उसके बाद तेईस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को कैप्टन ली ग्रांट को हराया, ठीक है ना। मतलब और हराने के बाद कुछ समय बाद इनकी डेथ हो गई, ऐसा बोला जाता है कुछ दिन बाद, क्योंकि बहुत घायल हो गए थे। तो लड़ाई कहाँ का लड़ी? शाहबाद, आरा और आजमगढ़। कभी न हारने वाले विद्रोही नेता है। बिरसा मुंडा की बात करते हैं। Lota विद्रोह तो मैंने बता ही दिया, यहाँ पे भी Lota विद्रोह दिया हुआ है। और, और आपको पता है 1857 के रिवोल्ट के बाद क्या हुआ था, ब्रिटिश ने अपना कंट्रोल कर लिया था सब कुछ। उसके बाद एक चीज़ और याद रखना, ऐसा बोला जाता कि मुंगेर में ये मूवमेंट नहीं चला था। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछा था कि बिहार में किस जगह ये मूवमेंट अछूता रहा, तो मुंगेर बोल सकते हो, क्योंकि राजगीर में भी मूवमेंट चला था। राजगीर में कई लोग थे, राजगीर में मेन उनके थे राजगीर में नामदार खान, नामदार खान, ये कुछ इन्फॉर्मेशन है, लिख लेना, नामदार खान। और ये मैं जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ले रहा हूँ, ये मैं ले रहा हूँ प्रभात पब्लिकेशन की किताब है, मनीष रंजन आईएएस है, उनके द्वारा लिखा गया है, हिंदी में है, तो उसी से मैं लिख रहा हूँ। और भी लोग राज, राजी, राजगीर परगना में थे, लाइक मामा सिंह, हैदर अली खान, गुलाम अली खान, ननकू सिंह, फतेह सिंह, ये सब। क्लियर? तो बस इतना ही था। और बिरसा मुंडा वाला तो जानते हो, उलगुलान उनको बोला जाता है, महान हलचल बोला जाता है। कारण था सामूहिक खेती की परंपरा का दिकुओं द्वारा खुट खुट खुटकट्टी उसको बोलते थे, खुटकट्टी। दिकू मतलब जो बाहर के लोग थे, ठीक है ना। और सैलर के पहाड़ी पर अंग्रेजों से पराजय हो गए, ठीक है ना। उसके बाद ये सोए हुए थे, उसके बाद अंग्रेजों ने पकड़ लिया था उसके, ठीक है, मृत्यु हो गई थी इनकी जेल में ही। तो इतना हमें पता होना चाहिए।
क्लियर। तो मूवमेंट वाला हमारा सारा कवर हो गया, इससे बाहर मूवमेंट का नहीं आएगा क्योंकि कई सारे मूवमेंट हमने किए जो बुक में दिया है, दो तीन बुक मिला के, तो जो भी था वो कर लिया। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आपको ज्वाइन करना है तो अभी भी टाइम है, 9582062485 पे आप मैसेज कर सकते हो। Thank you, thank you so much. Description में भी नंबर होगा।